हेलो दोस्तों, मैं विवेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने how to learn channel पर। लेकर के यहाँ पर देखो दो सेट हम आपको करा चुके हैं, थर्ड सेट लेकर के आए हैं जो कि elitmus में पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हो तो ज़रूर देख के जाइएगा किस तरीके की अप्रोच लगाते हैं। हो सकता है कुछ क्वेश्चन इसी में से रिपीट भी हो जाए, ये भी देखिएगा। तो इसको ज़रूर देखना सारे के सारे क्वेश्चन और अच्छे से कीजिएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं फर्स्ट नंबर देखो क्वेश्चन उन्होंने दिया है, प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन है। A unbiased coin is tossed 5 times. What is probability of getting at least 3 head? 5 times इन्होंने सिक्के को उछाला है। तो देखो यहाँ पर सिक्के को उछालेंगे तो यहाँ पर होता क्या है, एक तरफ होता है हेड एक तरफ टेल। तो एक बार उछालने पे जो प्रोबेबिलिटी आती है हेड की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, वन बाई टू होती है, और एज it is tell की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, वन बाई टू होती है। तो दो ही आपके ये आ सकते हैं, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, और दोनों को ऐड करेंगे प्रोबेबिलिटी ऑलवेज आपकी 1 होती है। दोनों को ऐड करने पे आपको 1 भी यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पे इन्होंने बात ये करी है at least 3 head. 3 head का मतलब ये है कि 3 हेड तो आने ही आने चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। 4 हेड भी हो जाएंगे तो चलेगा, 5 हेड आए, 5 के 5 हैं, 5 टाइम्स उछाला है, 5 बार उछालने पर 5 के पांचों बार हेड आता है तो चलेगा, 5 में से 4 बार आता है चलेगा, 5 में से 3 बार आता है चलेगा, लेकिन 2 टाइम्स आएगा तो ये वाला आपका नहीं माना जाएगा। That means यहाँ पर कंडीशन लगा दी है कि एटलीस्ट 3 टाइम्स होना ही चाहिए, उसकी आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बतानी। I hope इतनी बात यहाँ पर आपको क्लियर हो गई होगी जो ये क्वेश्चन कह रहा है। अब यहाँ पर जब ये कंडीशन आती है तो इसके लिए देखो हमको यहाँ पर क्या करना पड़ता है, यहाँ पर हमें एक फॉर्मूला पता रखना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स, ठीक है, हमको इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। एक्स मतलब हमने यहाँ पर हेड का ले लिया है कि ये हेड के आने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर क्या होगी, इक्वल टू होता है एन सी एक्स अपॉन 2 की पावर यहाँ पर हो जाता है एन, ठीक है। एन की अगर हम यहाँ पर बात करें, एन की यहाँ पर हो जाएगी नंबर ऑफ टाइम्स, आपने कॉइन को कितने टाइम्स उछाला है, टॉस कितने टाइम किया है, तो एन की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी कितनी, 5। तो अब ये हमारा यहाँ पर क्या बन जाएगा, इस, इसको अगर हम सॉल्व करने जाएंगे तो हम क्या देखेंगे, हमको करना होगा ये जो चीज़ है five C x upon two की पावर 5, ये आपका एक्चुअली बनेगा। अब यहाँ पर x की वैल्यू, x की वैल्यू क्या हो सकती है, मतलब प्रोबेबिलिटी आपको चाहिए यहाँ पर 3 हेड, 4 हेड और 5 हेड, जो कि आपको हमने स्टार्टिंग बताया था। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीनों चीज़ यहाँ पर क्या करेंगे, सॉल्व करके ऐड इनको करेंगे, मीन्स हम इसको करेंगे five C three plus five C four plus five C five, divide में आपका आ जाएगा 2 की पावर 5। इसको जब हम सॉल्व करेंगे, फाइव सी थ्री की वैल्यू 10 होगी, प्लस फाइव सी फोर की वैल्यू 5 हो जाएगी, प्लस फाइव सी फाइव की वैल्यू 1 होगी, और नीचे 2 की पावर 5 की वैल्यू हो जाएगी कितना, 32। इसको जब हम देखेंगे पूरा ऐड करेंगे तो ये आपको यहाँ पर मिलेगा sixteen by thirty two. Sixteen by thirty two को फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आएगा वन बाई टू। तो आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा one by two, option number C correct हो जाएगा। क्लियर है बात इतनी।
नेक्स्ट है, a sum of 770 is to be divided among Gargi, Manna and Tina in such a way that simple interest on each part at 5% per annum after 1 2 3 year respectively remains equal. The share of Gargi is more than Tina by. तो यहाँ पर 5% की रेट रहेगी सभी, ये 1 ईयर के लिए, 2 ईयर के लिए, 3 ईयर के लिए इक्वल रहेगा। तो यहाँ पर देखो कौन कौन है, यहाँ पर है गार्गी, यहाँ पर है मन्ना और यहाँ पर है टीना। तो हम यहाँ पर, यहाँ पर क्या करेंगे, 5% की रेट है तो यहाँ पर 1 ईयर के लिए, 2 ईयर के लिए, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, percentage, percent rate into time, तो 5 इंटू 1, यहाँ पर आएगा 5 इंटू 2, 5 इंटू 3, ठीक है। ये आपका कितना बनेगा, ये बन जाएगा 5 10 और ये हो जाएगा 15। ये आपस में इक्वल है, तो अब हमको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, डायरेक्ट ऐसे ही लिख लेता हूँ, 5 10 15 ये यहाँ पर आएगा, ये 5 हो गया, 10 और 15। अब हमको इनको जब इक्वल की बात करी जाती है तो इक्वल में जब हमारे पास दो होते हैं तो हम रिवर्स कर देते हैं। अब इनका हम क्या करेंगे, यहाँ पर एलसीएम लेंगे, तो 5 10 15 एलसीएम हो जाएगा कितना, 30, 30 एलसीएम होगा तो ये 6 आएगा, ये 3 आएगा और ये 2 आएगा। एक्चुअली जो पैसा होगा वो इस रेशियो में रहा होगा। अब आप अगर निकालेंगे तो 6 5 जा 30, 10 3 जा 30, 15 2 जा 30। तो अब आप देख पाएंगे सारे के सारे इनके पार्ट आपस में इक्वल हो गए। क्लियर है बात सभी को बहुत अच्छे से। तो जो पैसा रहा होगा वो इस रेशियो में रहा होगा। टोटल हमारे पास रेशियो कितना बनेगा, 6 3 और 2 9, 9 और 2 11, टोटल रेशियो 11 है और टोटल पैसा है वो डिवाइड करना है 77, 7700। तो 1 रेशियो की वैल्यू यहाँ से कितनी निकल के आएगी, 1 रेशियो की वैल्यू यहाँ पर निकल के आएगी 700। अब इन्होंने पूछा क्या हुआ है, क्वेश्चन इनका क्या है, क्वेश्चन पूछ रहे हैं the share of Gargi is more than Tina. तो गार्गी का टीना से शेयर कितना ज़्यादा है, 4 ज़्यादा है। तो आपको यहाँ पर 1 रेशियो की वैल्यू पता है, तो 4 रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 रेशियो की वैल्यू हो जाएगी 2800। यही यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा और 2800 के लिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात सभी को। A number is greater than the square of 44 but smaller than the square of 45 if the number is divisible by the square of 6 and the number is multi, multiple of 5, then find the number. यहाँ पर ये कह रहे हैं कि 44 और 45 के स्क्वायर के मिड में है, मींस मिड में कैसे है, 44 के स्क्वायर से स्मॉलर है और 45 के स्क्वायर से ग्रेटर है, ठीक है, 44 के स्क्वायर से ग्रेटर, 45 से स्मॉलर है।
फोर्टी फोर का स्क्वायर कितना होता है, फोर्टी फोर का स्क्वायर होता है वन नाइन थ्री सिक्स और फोर्टी फाइव का स्क्वायर होता है टू ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। इसके बीच में ही नंबर कोई आएगा, कोई एक नंबर है जो nine one nine three six से ग्रेटर है और टू ज़ीरो टू फाइव से स्मॉलर है। अब वो नंबर है थर्टी सिक्स यानी सिक्स के square divisible by square of six, तो सिक्स का स्क्वायर कितना होता है, सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, वो नंबर थर्टी सिक्स से डिविजिबल है। देन आगे भी कह रहा है number is multiple of five, multiple of five है दैट मीन्स फाइव से भी डिविजिबल होगा, तो वो नंबर थर्टी सिक्स एंड फाइव दोनों से डिविजिबल है और ये दोनों से नंबर डिविजिबल है, तो इनके इनका जो प्रोडक्ट बनेगा वन एट्टी, ये वन एट्टी से भी नंबर आपका डिवाइड हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है। अब एक चीज़ समझो, <clears throat> यहाँ पे जो हमारा वन एट्टी आ गया, जो भी नंबर होगा वो वन एट्टी के मल्टीपल में होगा, क्योंकि वन एट्टी जो नंबर थर्टी सिक्स से और फाइव दोनों से डिवाइड होगा वन एट्टी से भी डिवाइड होगा, क्योंकि थर्टी सिक्स और फाइव वन एट्टी के फैक्टर्स हैं और वन एट्टी के फैक्टर से डिवाइड हो रहा है तो जरूर आपका वन एट्टी से भी होगा। जैसे मान लीजिए सिक्स है, सिक्स के फैक्टर कौन कौन से होते हैं, टू और थ्री होते हैं, जो नंबर टू और थ्री दोनों से डिवाइड होगा वो नंबर सिक्स से भी जरूर डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर अप्रोच यहाँ पर लगाया है। अब यहाँ पर देखो जो नंबर आया वन एट्टी, वन एट्टी आया है, अगर हम इसका टेन टाइम्स कर दें, इंटू टेन करें, तो ये हमको मिलेगा कितना, एटीन हंड्रेड। क्या एटीन हंड्रेड नंबर हो सकता है, क्योंकि थर्टी सिक्स डिवाइड और फाइव का मल्टीपल है, लेकिन ये नंबर हमारा एटीन हंड्रेड इससे छोटा है। अब मल्टीपल चूंकि किसका है, वन एट्टी का, तो हम क्या करेंगे इसी नंबर में वन एट्टी और ऐड कर दें, तो अब हमको क्या मिल जाएगा, zero eight nine one, one nine eight zero मिलेगा। और वन नाइन एट जीरो देखेंगे तो वन नाइन एट जीरो इन दोनों के ही बीच में आएगा। अगर हम इसमें वन एट्टी और ऐड कर दें, वन एट्टी और ऐड करेंगे, जीरो आएगा, सिक्स आएगा, नाइन वन टेन वन इलेवन हो जाएगा, ये आपका नंबर बन जाएगा टू वन सिक्स जीरो। और टू वन सिक्स जीरो होगा तो इस नंबर से आपका ग्रेटर हो गया, जब भी इससे स्मॉलर था और इससे आपका ग्रेटर है। तो आप समझ रहे होंगे ना तो आपका नंबर यहाँ पर, अगर आप यहाँ पर देखेंगे आपका ना तो नंबर एटीन हंड्रेड हो सकता है और ना ही टू वन सिक्स जीरो हो सकता है। नंबर सिर्फ और सिर्फ वन नाइन एट जीरो है, जो ही यही है जो मिड में आता है, और ये थर्टी सिक्स यानी सिक्स के स्क्वायर से भी डिवाइड हो जाएगा और फाइव का मल्टीपल भी है। तो देखो यहाँ पर ये तो नंबर आप देखते गलत करो जो आपका यहाँ पर ये आ गया। अब हमारे पास बचे ये नंबर, उसमें आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, कौन सा, ये। अब इसको थर्टी सिक्स से डिवाइड करोगे तो नहीं होगा, क्योंकि थर्टी सिक्स डिवाइड होना चाहिए, यहाँ तो ये सिर्फ फाइव से डिवाइड होगा, और थर्टी सिक्स से हमारा वन नाइन्टी सिक्स भी नहीं होगा, तो ये भी आंसर चला जाता है। आई होप क्लियर हो गई होगी बात। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, a heap of stones can be made up to into group of twenty one. When made up into groups of 16, 20, 25, 45, there are 3 stone left in each case. How many stones at least can be there in the form? कहने का मतलब यह है कि पत्थरों का एक कोई ढेर है, उस ढेर में जब 21, 21, 21 पत्थर के ग्रुप को बनाया जाता है तो पूरे ग्रुप बन जाते हैं, कोई रिमाइंडर रिमेनिंग नहीं होता है। अगर मैं 16, 16, 16 का ग्रुप बनाऊं तो हमें 3 रिमाइंडर मिलता है। 20, 20, 20 के ग्रुप बनाऊं तो भी मुझे 3 रिमाइंडर मिलता है। 25, 25 के ग्रुप बनाता हूं तो भी 3 रिमाइंडर आता है, और 45, 45 बनाऊंगा तो भी हमारे पास 3 रिमाइंडर आता है।
आप चाहे इसका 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 किसी का भी ग्रुप बना लो जो आपके पास हीप ऑफ स्टोन है, आपको थ्री रिमाइंडर मिल ही जाएगा। लास्ट में आपके तीन पत्थर बच ही जाएंगे, रिमाइंडर बच जाएंगे जो कि आपके पूरे नहीं कैलकुलेट कर पाता है। तो अब इन्होंने यहाँ पर पूछा क्या है, पूछा ये how many stone at least can there be in the heap, यानी उस ढेर में कम से कम कितने पत्थर हैं ये पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहला काम, जब भी कभी हमारा रिमाइंडर ये इतना आता है तो हम क्या करते हैं, जो भी कोई हमारा नंबर्स होते हैं उनका हम क्या करते हैं, एलसीएम। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे किस किस का, सिक्सटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव और फोर्टी फाइव। इसका एलसीएम निकाल के उसमें हम थ्री ऐड कर देंगे तो वो आपके नंबर ऑफ स्टोन्स हो जाएंगे। अब एलसीएम यहाँ से निकालेंगे, एलसीएम कितना होगा, सबसे पहले हम देखेंगे ये चार से डिवाइड हो रहा है, चार से ये हो गया, फोर से फाइव जा ये गया, अब ये होगा नहीं। नेक्स्ट नंबर फाइव ले लेते हैं, फाइव कैंसिल, फाइव फाइव जा और फाइव नाइन जा। अब फोर नाइन फाइव को कोई डिवाइड नहीं कर सकता है, तो four into five twenty, twenty five जा हंड्रेड, हंड्रेड फोर जा फोर हंड्रेड और four hundred into nine thirty six. तो एलसीएम कितना आ जाएगा यहाँ पर, थर्टी सिक्स हंड्रेड आएगा। और जो आपका रिमाइंडर थ्री बच रहा था वो हम प्लस इसमें थ्री कर देंगे, तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, थ्री सिक्स जीरो थ्री। तो ये नंबर ऑफ इस कंडीशन के लिए जो आप ये ले रहे हो थ्री सिक्स जीरो थ्री अगर हैं तो सिक्सटीन सिक्सटीन का आप ग्रुप बनाओगे तो थ्री रिमाइंडर आएगा, ट्वेंटी का ग्रुप बनाओगे तो भी थ्री रिमाइंडर आ जाएगा, क्योंकि यही बच रहा था वो हम हमें ऐड करना होता है एलसीएम में। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट ये आता है, क्या ये ट्वेंटी वन से पूरी तरीके से डिविजिबल है? अगर मैं इसको ट्वेंटी वन किया, ट्वेंटी वन का ये ग्रुप बनेगा, क्योंकि ट्वेंटी वन का भी ग्रुप बनना चाहिए और इनके ग्रुप बनने पे थ्री थ्री रिमाइंडर भी आना चाहिए, तो इनके ग्रुप बनाने पे थ्री रिमाइंडर तो आ रहा है, क्या ये ट्वेंटी वन का ग्रुप बनाएगा? ट्वेंटी वन से हम अगर मैं यहाँ पे डिवाइड करें, ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन बचेगा मेरे पास यहाँ पर फिफ्टीन, वन फिफ्टी होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन सेवन जा वन फोर्टी सेवन बचेगा थ्री थर्टी थ्री बचता है, तो थर्टी थ्री ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी वन, अब आपके पास रिमाइंडर में ट्वेल्व बच रहा है, that means ये नंबर है वो डिवाइड नहीं हो सकता। इतनी बात क्लियर है? तो इसका मतलब ये हुआ कि ये थ्री सेवन वन जीरो ये आंसर होगा ही नहीं। अब ऐसी सिचुएशन पे क्या करना पड़ेगा, जब हमने इसमें यहाँ पर प्लस थ्री कराया तो हमको यहाँ मिला, इसको यहाँ पे हमने जब प्लस थ्री किया तो इस ये हमको मिला थ्री सिक्स जीरो थ्री, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो नहीं सकता क्योंकि ये ट्वेंटी वन से डिवाइड नहीं है। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, अब हमको करना पड़ेगा थ्री सिक्स डबल जीरो, उसका डबल नंबर लेंगे और हम प्लस थ्री करेंगे, तब देखेंगे क्या ये डिवाइड हो जाएगा। तो ये कितना बनेगा, सेवेंटी टू हंड्रेड और प्लस थ्री, तो सेवन टू जीरो थ्री। ये हम नंबर अब चेक करेंगे क्या ये हमारा ट्वेंटी वन से डिवाइड है। अगर इस ये ट्वेंटी वन से डिवाइड हो जाएगा यही हो जाएगा, नहीं होगा तो हम फिर यहाँ पर थ्री से मल्टीपल करेंगे, फोर से मल्टीपल करेंगे, फाइव से मल्टीपल, ऐसे हम एक एक करके आगे बढ़ते हुए जाएंगे और ऐसा एक जरूर नंबर मिलेगा जो 21 से डिवाइड हो जाएगा। तो 21 से इसको डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी वन थ्री जा सिक्सटी थ्री हो जाएगा, तो थ्री टाइम्स जाएगा यहाँ पर, ठीक है, थ्री टाइम्स डिवाइड हो गया। अब सिक्सटी थ्री बचेगा नाइन, नाइन्टी हो जाएगा। ट्वेंटी वन फोर जा एट्टी फोर बचेगा सिक्स और यहाँ पर सिक्सटी थ्री होगा। ट्वेंटी वन थ्री जा यानी थ्री फोर्टी थ्री टाइम्स ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है। दैट मीन्स कंफर्म हो गया सेवन टू जीरो थ्री ही इसका आंसर है। तो उस हीप ऑफ स्टोन में number of stones seven two zero three ही होंगे। आई होप बात क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट है one by five of a number is equal to the five by eight of the second number. If 35 is added to the first number, it becomes 4 times of the second number. What is the value of the second number? तो यहाँ पर देखो हम मान लेते हैं कि दो नंबर है मेरे पास, फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट और सेकंड मेरे पास दो नंबर है, एक नंबर है x, दूसरा नंबर है y, ठीक है। फर्स्ट है x, सेकंड है y। अब यहाँ पर इनकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, कंडीशन के अकॉर्डिंग ये कह रहा है फर्स्ट का वन बाई फाइव, तो यानी x by five is equal to है सेकंड के फाइव बाई एट, यानी कि आप बोल सकते हो five by five y upon by यानी अपॉन एट, ये आपस में इक्वल है। यहाँ से अगर मैं बात करूँ एक्स की यहाँ से वैल्यू निकालूँ तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाएगी, क्रॉस मल्टीपल हो जाएगा, फाइव का मल्टीपल उधर हो जाएगा, तो ये आपका बनेगा ट्वेंटी फाइव बाई एक्स की वैल्यू यहाँ से twenty five y upon eight. ये वैल्यू किसकी आ जाएगी, ये वैल्यू यहाँ पर x की आ जाती है, ठीक है, x की वैल्यू यहाँ पर ये आ गई। अब इसको हमें पुट कराना होगा सेकेंड कंडीशन में। सेकेंड इनकी कंडीशन क्या कह रहे हैं, सेकंड कंडीशन है if the if thirty five is added to the first number, तो फर्स्ट नंबर आपके पास x है, तो हमने x में प्लस किया thirty five, it becomes four times of the second number, तो ये नंबर हो जाता है फोर वाई के इक्वल, सेकेंड नंबर का फोर टाइम्स, ठीक है, फोर वाई के इक्वल। अब यहाँ पर x की वैल्यू आपको पता है, x की वैल्यू इतनी है, तो x की वैल्यू ये यहाँ पर पुट करा देंगे, तो यहाँ पर ये वैल्यू पुट कराएंगे तो कितनी वैल्यू बन जाएगी यहाँ पर, आ, ये आपका बन जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे फर्दर तो ये आपका बनेगा twenty five y upon eight plus thirty five is equal to four y, ठीक है। अब ये वाला जो टर्म्स है ये हम उस साइड ले जाएंगे तो आपके पास यहाँ क्या बचेगा, थर्टी फाइव वाई वाई को एक तरफ ले जाओ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा four y minus twenty five y upon eight. LCM यहाँ पर एट आ जाएगा तो ये क्या बन जाएगा thirty five is equals to, ये बन जाएगा thirty two y minus twenty five y upon में आपके पास एट आ जाएगा। अब इसको यहाँ सॉल्व करेंगे तो अगेन ये क्या बनेगा thirty five is equal to seven y upon eight, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर हो रही होगी।
यहाँ तक बहुत अच्छे से कहानी क्लियर होगी। अब देखो आपके पास यहाँ पर आप ये कह सकते हो कि seven y upon eight is equal to thirty five है, तो y की वैल्यू कितनी होगी, y इक्वल टू करेंगे तो ये कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, एट मल्टीप्लाई में चला जाएगा और सेवन डिवाइड में आ जाएगा, तो सेवन फाइव जा और एट फाइव जा, तो y, y की वैल्यू कितनी यहाँ पर आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर फोर्टी। और सेकेंड नंबर ये y था तो y आपका यहाँ पर फोर्टी आ गया है, तो y यहाँ पर अगर फोर्टी है तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, यही उसने पूछा था what is the value of the second number, तो सेकेंड नंबर कौन सा है फोर्टी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बहुत अच्छे से। Find the value of eleven plus one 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 plus one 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 five times one in number base system two. Base system two का मतलब है एक तरीके से बाइनरी नंबर। यहाँ पर ये क्या पूछ रहा है, बाइनरी नंबर यहाँ पर पूछ रहा है, बाइनरी नंबर क्या, और बाइनरी नंबर आपको पता होता है जीरो और वन ही होते हैं, तो आंसर इसका जो जीरो वन में ही आएगा और कोई डिजिट ऐड करके यहाँ पर आप ला नहीं सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर पहला नंबर क्या है इलेवन, दूसरा नंबर क्या है one one one, third number है one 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 one, fourth number है वन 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 वन। तो ये फोर नंबर हैं जिनको आप यहाँ पर ऐड करोगे। अब देखो ऐड करने पे हम आएंगे तो वन टू थ्री फोर, अब फोर यहाँ पर हम ला नहीं सकते हैं क्योंकि आपको यहाँ पर बाइनरी नंबर लिखना है, बाइनरी नंबर जीरो और वन ही होता है, तो जीरो और वन के लिए क्या करेंगे, बेस सिस्टम टू है, टू से हम डिवाइड करेंगे, तो टू से डिवाइड करने पर रिमाइंडर या तो जीरो आएगा या फिर वन आएगा, कभी भी आपका रिमाइंडर वन से ग्रेटर देन नहीं हो सकता, क्योंकि टू से डिवाइड करोगे वन से नंबर अगर ग्रेटर देन टू भी हुआ तो टू से टू पूरा डिवाइड जीरो रिमाइंडर आ जाएगा। क्लियर इतनी बात। तो बेस सिस्टम टू है मीन्स यहाँ पर ये बाइनरी नंबर, तो मेरे पास ये टोटल एडिशन यहाँ पर कितना आया फोर, फोर को हम डिवाइड टू से करेंगे तो आपका जो कोशिएंट होगा वो तो टू आएगा और रिमाइंडर जीरो आएगा, तो रिमाइंडर जो जीरो आएगा वो आपका यहाँ पर आएगा, जो कोशिएंट आएगा वो इसमें ऐड हो जाएगा इस वाले में। तो इसको ऐड करेंगे two one three four five six, again यहाँ पर सिक्स आया तो सिक्स हम नहीं रख सकते हैं, सिक्स को हम डिवाइड करेंगे टू से, कोशिएंट आपका आएगा थ्री, तो ये थ्री हमारा कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा और यहाँ पर रिमाइंडर जीरो आया। अगेन ऐड करेंगे थ्री और थ्री, अगेन आपका सिक्स बाई टू होगा, तो यहाँ पर फिर से आपका कोशिएंट थ्री होगा, रिमाइंडर यहाँ पर कोशिएंट थ्री आ जाएगा, रिमाइंडर अगेन जीरो है। फिर यहाँ पर हम ऐड करेंगे थ्री और टू फाइव, अब यहाँ पर आया five by two, five by two है तो कोशिएंट आएगा टू और रिमाइंडर आएगा आपका कितना वन, तो रिमाइंडर जो वन आएगा रिमाइंडर तो हम यहाँ रखते हैं, और जो आपका कोशिएंट टू आया वो हम रखेंगे कहाँ, यहाँ पे। अब यहाँ पर टू और वन को ऐड करेंगे, टू और वन थ्री, थ्री बाई हम करेंगे टू, तो यहाँ पर अगेन आपका कोशिएंट आएगा वन और रिमाइंडर भी आपका आएगा वन, तो कोशिएंट तो आपका यहाँ पर आ जाएगा और रिमाइंडर यहाँ पे आ जाएगा। अब टू और वन से ये आ गया, अगेन यहाँ पर ये आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे कि जो इसका आंसर बनेगा ऐड करने पे वो आंसर बनेगा ट्रिपल वन ट्रिपल जीरो। तो ट्रिपल वन ट्रिपल जीरो के लिए ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। क्लियर है बात इतनी।
There was one mess for thirty boarders in a certain hostel. On the number of boarders being increased by 10, the expense of the mess were increased by rupees 40 per month, while the average expenditure per head diminished by rupees 2. Find the original monthly expense. Question को बड़े ध्यान से पहले समझ लो, उसके बाद हम आगे चल के हम इसको सॉल्व करते हैं। इसमें कंडीशन देखो क्या है, कंडीशन ये है, कह रहा पहले थर्टी मेंबर थे, थर्टी मेंबर थे तो इनका कुछ ना कुछ एक्सपेंडिचर पहले रहा होगा हॉस्टल में, कुछ ना कुछ इन पे खर्चा किया जाता होगा खाने पे, तो यहाँ पर एक्स मान लेते हैं। और नंबर ऑफ पर्सन है वो टेन इंक्रीज हो जाते हैं, नंबर ऑफ पर्सन फोर्टी हो जाएंगे। अब नंबर ऑफ पर्सन फोर्टी हो जाएंगे तो डिमिनिश्ड बाई उनका जो एक्सपेंडिचर है दो रुपये कम हो जाता है। मीन्स अगर पहले एक पर्सन पे एक्स रुपये खर्च किया जाता था तो अब यहाँ पर एक पर्सन पे खर्च किया जाएगा एक्स माइनस टू। इतनी बात यहाँ पर क्लियर है। तो ये है इनकी सिचुएशन, एक्स माइनस टू यहाँ पर खर्चा किया जाएगा। तो टोटल अगर एक्सपेंडिचर की अगर हम बात करें तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हम कह सकते हैं पहले थर्टी परसेंट थे, ठीक है, थर्टी परसेंट थे, बाद में ये हो गए, और उसके बाद भी कहीं ना कहीं forty rupees per month mess पे आ, कहीं ना कहीं एक्सपेंस और ज़्यादा मैस मैस वाले को खर्च करना पड़ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लाई हम इससे माइनस कर दें, क्योंकि इसकी वजह से ही तो ये ज़्यादा खर्चा हुआ। तो हम ये कह सकते हैं forty x minus two minus thirty x is equal to difference आया कितना फोर्टी, तो ये कितना हो जाएगा, ये होगा forty x minus eighty minus thirty x is equal to ये फोर्टी हो जाएगा। Forty x thirty x minus होगा तो बचेगा टेन एक्स, माइनस एट्टी उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, तो प्लस होने पे ये वैल्यू बन जाएगी वन ट्वेंटी। एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल के कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल के आएगी टेन। ठीक है, तो आप यहाँ पर कह सकते हो स्टार्टिंग में एक्स की वैल्यू यहाँ पर ये जो ट्वेल्व आया है, यानी स्टार्टिंग में जो एक्सपेंडिचर हो रहा होगा वो पर पर्सन ट्वेल्व रुपीज़ हो रहा होगा। और इसने पूछा भी यही है, find the original monthly expense. Monthly expense अगर हम बात करें, टोटल थे थर्टी इंटू एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना आएगा थ्री सिक्सटी, यानी एक पर्सन पे पूरे महीने में तीन सौ साठ रुपये खर्च हो रहे होंगे। क्लियर है बात इतनी? तो यहाँ पर टोटल आपका यहाँ पर कितना आ गया थ्री सिक्सटी आंसर आ जाएगा। एक तो अप्रोच यहाँ पर ये थी, दूसरी एक अप्रोच देखो यहाँ पर क्या है, इसको भी जरा ध्यान से समझना। सेकेंड अप्रोच ये है कि पहले तीस लोग थे, बाद में चालीस लोग हो गए, मैस मैस के ऊपर अपना खर्चा बढ़ा कितना, चालीस रुपए का, प्लस जो यहाँ पर तीस लोग थे, अगर इनमें कोई भी जो डिमिनिश हुआ है ये दो रुपए, अगर ये दो रुपए ना हुआ होता तो यहाँ भी, मतलब यहाँ भी एक्स था, यहाँ भी एक्स होगा, तो जो नए वाले लोग थे उनको भी तो एक्स रुपए ही तो खर्चा किया जा रहा होता, लेकिन जो नए वाले दस लोग आए हैं उनका भी दो रुपए कम हो जाएगा, और जो 30 लोग हैं इन पर भी 2 रुपये कम हुआ। ओवरऑल आप कह सकते हो जो 40 लोग हैं इन सभी पे दो दो रुपये बचा करके टोटल आप देखोगे तो कितना हो जाएगा, एट्टी, एट्टी रुपये आपने बच्चों के या जो भी कोई मैस में होते हैं खाना खाने वाले उनका आपने दो दो रुपये कम करके 80 रुपये वहाँ से कलेक्ट किया और 40 अपने पास से आपने खर्चा किया। तो ओवरऑल आपने कितना खर्चा करा, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये वाला जो 80 है 80 हम और ऐड करेंगे तो ये टोटल कितना हो जाएगा 120। ये 120 आपका खर्चा बढ़ा है किस वजह से, नए 10 लोग आने की वजह से। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा एक्सपेंडिचर कितना है, 12 रुपये आ जाएगा। तो अगेन आप इसमें इंटू स्टार्टिंग के हैं तो 30 करा दीजिए, ट्वेल्व थ्री जा थ्री सिक्सटी, आपका आंसर अगेन थ्री सिक्सटी यहाँ पर आ जाता है। क्लियर है बात बहुत अच्छे से। नेक्स्ट है, a trader gives 4% discount on the mark price and gives a article free for buying every 15 article and thus gain 35%. The mark price is increased above the cost price by. तो देखो यहाँ पे ध्यान से समझो, यहाँ पे क्या है, कह रहा है कि एक कोई ट्रेडर है वो 4% एमआरपी पे डिस्काउंट देता है, उसके साथ ये कहता है यदि आप 15 आर्टिकल यहाँ पर खरीदते हो तो आपको एक फ्री देते हैं। तो 1 article free for, for buying every 15 article and जब इतना करता है तो 15 आर्टिकल प्लस एक फ्री दिया तो उसको कितना 35% का प्रॉफिट हो जाता है। The mark price is increased above cost price. तो मार्क प्राइस है वो सीपी से कितना ज़्यादा प्रिंट किया गया है। अब देखो यहाँ पर जो आपका, अ, डिस्काउंट होता है वो तो एमआरपी पे दिया जाता है, ठीक है, लेकिन जो हम प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करते हैं वो सीपी पे करते हैं। तो हम यहाँ पर सीपी मान लेते हैं कि सीपी 100 रुपये है, यानी एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो गई, 100 रुपये। अब आप टोटल 15 आर्टिकल बेचते हो और एक फ्री देते हो तो टोटल आप कितने आर्टिकल दिए हो, 16 आर्टिकल दिए हो। तो 100 इंटू अगर हम 16 कराएँ तो टोटल आप कितना 1600 आपने दिया होगा। अब प्रॉफिट और लॉस एक्चुअली हम इसी पे काउंट करते हैं, तो आप ये जो एक आइटम है वो छोड़ नहीं सकते हो, ये मत बोलना कि 15, वो 1 ऐड करना पड़ेगा क्योंकि उस पर भी लागत 100 रुपये लगी है। तो टोटल आपने 16 आइटम दिए हैं तो 16 आइटम की टोटल आपकी कॉस्ट आ जाएगी 1600। अब ये 1600 कॉस्ट है, इसको जब आपने सेल किया तो आपको 35% का प्रॉफिट हुआ। तो आप यहाँ पर 1600 का 35% निकालोगे तो आपके पास यहाँ पर कितना आएगा, 1600 into thirty five divided by hundred, cancel हो जाएगा जीरो, सिक्सटीन का मल्टीप्लाई सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट और एट फिफ्टी सिक्स, यानी फाइव सिक्सटी, पाँच सौ साठ रुपये आपको प्रॉफिट मिला होगा। क्लियर इतनी बात। आप ये अब, अब यहाँ पर कह सकते हो कि यहाँ पे 560 है, ये आपका प्रॉफिट ऐड होके आपने टोटल 2160, ठीक है, 2160 के आर्टिकल बेचे होंगे। अब लेकिन यहाँ पर अब आप यहाँ पर ट्विस्ट समझिए, जो आपने ये बेचा है ये कॉस्ट आप लगाओगे 15 आर्टिकल की, यहाँ पर नहीं बोल सकते हो कि ये आपका सिक्सटीन है, क्योंकि एक तो आपने फ्री दिया हुआ है। तो ये जो वैल्यू आई है ये फिफ्टीन आर्टिकल की आई है टू वन सिक्स जीरो। इतनी बात क्लियर है। यदि मैं टू वन सिक्स जीरो को डिवाइड फिफ्टीन से करूं तो एक आर्टिकल की वैल्यू हमको पता चल जाएगी। फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन बचेगा सिक्स सिक्सटी सिक्स होगा, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी और रिमाइंडर अगेन सिक्स होगा सिक्सटी हो जाएगा, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। यहाँ से आपको एसपी पता चलेगी। ये क्या आ गया, ये एसपी आ गया, सेलिंग प्राइस आ गया। सेलिंग प्राइस आ गया वन फोर्टी फोर, यानी एक आर्टिकल को आपने एक सौ चवालीस रुपए में बेचा और इक्कीस सौ साठ में आपने पंद्रह दिए प्लस एक फ्री दिया, तो एसपी आपको यहां से पता चल गई। अब एसपी कब बना होगा? एसपी बना होगा जब आपने फोर परसेंट का डिस्काउंट दिया होगा एमआरपी पे। एमआरपी पे फोर परसेंट का डिस्काउंट दिया तब जाके एक सौ चवालीस रुपए में आपने चीज को बेचा, तो इसका एमआरपी कितना रहा होगा? यहां पे आते हैं। अब यहां पे समझो four percent is equal to कितना होता है, वन बाई ट्वेंटी फाइव होता है। तो वन बाई ट्वेंटी फाइव का मतलब है पच्चीस वाली चीज पे आपने एक का डिस्काउंट दिया और एक का डिस्काउंट दे दिया है तो वो वैल्यू बची कितनी होगी, वो वैल्यू बची होगी आपकी twenty four by twenty five. एक का डिस्काउंट देने के बाद चौबीस की होगी, तो आपने पच्चीस पे एक रुपए का डिस्काउंट दे दिया और ये आपका बन जाएगा क्या, ये आपका यहाँ पर बन जाता है एसपी, यानी पच्चीस पे एक रुपए का डिस्काउंट हो गया आपने चौबीस में बेच दी और ये हो गया आपका यहाँ पर एमआरपी। I hope इतनी बात यहाँ पर क्लियर हो रही होगी, क्योंकि फोर परसेंट डिस्काउंट था तो डिस्काउंट और आपका जो एमआरपी होगा और एसपी होगा उसका ratio twenty four is to twenty five आ जाएगा। क्लियर इतनी बात। अब जरा इसी को यहाँ पर आ जाते हैं। अगर एसपी आपका यानी एसपी ये है ट्वेंटी फोर वाली वैल्यू वन फोर्टी फोर है तो एमआरपी कितना होगा, एमआरपी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी वन फिफ्टी। आपको यहाँ से पता चल गया है कि एमआरपी आपका कितना है, ये आपका एमआरपी आया है, एमआरपी हो गया यहाँ पर कितना वन फिफ्टी। ठीक है, सीपी कितना था, सीपी आपका हंड्रेड था, तो हंड्रेड वाली चीज़ है जिसकी कॉस्ट है एमआरपी उसका वन फिफ्टी है, तो आपने कितना मोर देन अबव, कितना ज़्यादा प्रिंट करा, तो हंड्रेड पे फिफ्टी यानी फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट मोर आपने वहाँ पर किया है, तो ऑप्शन नंबर करेक्ट यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो रही होगी बात बहुत अच्छे से। नेक्स्ट है Gargi complete a work in twelve days, Tina complete the same work in fifteen days. तो यहाँ पर गार्गी और टीना, गार्गी है ट्वेल्व डेज में फिनिश करती है, टीना फिफ्टीन डेज में, दोनों का एलसीएम लेंगे, टोटल वर्क हो जाएगा सिक्सटी। एफिशिएंसी हम निकालेंगे तो ट्वेल्व फाइव जा, इनकी एफिशिएंसी फाइव आएगी, और फिफ्टीन फोर जा, टीना की एफिशिएंसी फोर आएगी, क्योंकि टाइम ज़्यादा ले रहा है तो एफिशिएंसी इनकी कम होगी। अब यहाँ पर क्या है, टोटल वर्क कितना है, टोटल वर्क है सिक्सटी, ये सिक्सटी वर्क आपको कराना है। कंडीशन क्या है, गार्गी स्टार्टेड वर्किंग अलोन, अकेले काम करती आफ्टर थ्री डेज, तो तीन दिन तक, थ्री डेज तक काम किसने किया होगा, गार्गी ने किया होगा, क्योंकि अकेले तीन दिन तक उसने अलोन तीन दिन तक काम किया है। तो यहाँ पर गार्गी एक दिन में कितना काम करती, फाइव। तो यहाँ पर क्या करेंगे, three into five, total work done will be fifteen, fifteen work will be done, the remaining work is forty five, sixty minus fifteen forty five, तो फोर्टी फाइव यहाँ पर वर्क बचा। इसके बाद टीना ज्वाइन हर, उसको टीना ज्वाइन करती है। When join Tina the total work in a day is nine, so the forty five divided by nine, number of required days to finish the work five. तो यहाँ पर आंसर आपको क्या मिलेगा, फाइव डेज। क्लियर इतनी बात? तो फाइव डेज के लिए ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा ए। आई होप क्लियर हो रही होगी बात। इस सेट का लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है। From a point on a circular track five kilometre long A B C started running in the same direction at the same time with the speed of two point five kilometre per hour, three kilometre per hour and two kilometre per hour respectively. Then on the starting point all three will meet again after. तो अगेन आफ्टर मिलने का जो होता है वो एटलीस्ट टाइम होता है। ये यहाँ पर एक सर्कल है, इस सर्कल, इस सर्कल, इस सर्कल की टोटल आ, कितने किलोमीटर का है, फाइव किलोमीटर का है। अब फाइव किलोमीटर वाला सर्कल है, तो अब देखो यहाँ पर ए बी और सी, यहाँ से मान लो इन्होंने दौड़ना शुरू किया, ठीक है, ये सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में दौड़ते हैं, ए बी सी तीन के तीनों ए बी सी एक ही डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, एक ही डायरेक्शन में रनिंग कर रहे हैं। तो अब यहाँ से अगर हमको टाइम पता करना हो कि ए कितना टाइम लेगा पूरे सर्कल को कवर करने में, बी को कितना टाइम लगेगा, सी को कितना टाइम लगेगा, टाइम यहाँ से निकल आएगा, तो टाइम का हम ले लेंगे यहाँ पे एलसीएम। तो हमेशा एलसीएम लोगा लेना पड़ता है क्योंकि एटलीस्ट टाइम आपको चाहिए होता है। पहली बार साथ दौड़े, अगली बार फिर से पहली अगली बार से फिर से वो कब एक साथ मिलेंगे, तो वो एटलीस्ट टाइम होता है। I hope इतनी बात क्लियर है। तो देखो यहाँ पर अगर हम बात करें टाइम की, तो टाइम इज इक्वल टू कैसे आएगा, टाइम आएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड करने पे आपको टाइम पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम अगर ए का देखें तो ए फाइव अपॉन ए की स्पीड कितनी है टू पॉइंट फाइव, तो two point five is equal to आ जाएगा कितना, टू, टू आवर्स, ठीक है। इनको कितने घंटे लगेंगे, दो घंटे। बी के लिए कितना है, बी आपका हो जाएगा फाइव बाई थ्री, तो फाइव बाई थ्री आर हो जाएगा। सी के लिए यहाँ पर होगा कितना, फाइव बाई टू, और इसके लिए इतना। तो तीनों का आपको यहाँ पर टाइम पता चल गया है, ए का टाइम, बी का टाइम और सी का टाइम। तो ए का टाइम है टू, बी का टाइम है फाइव बाई थ्री और सी का टाइम है फाइव बाई टू। अब हम इन सभी का एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम जब भी हम लेते हैं तो देखो यहाँ पर आप डिवाइड वन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्रैक्शन का जब हम एलसीएम करते हैं तो ऊपर वाले का तो हम एलसीएम ही निकालते हैं, नीचे हमारा एचसीएफ हमको फाइंड करना होता है। तो हम ऊपर एलसीएम टू फाइव फाइव एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम आएगा टेन, वन थ्री टू का एचसीएफ आएगा one, so the answer is ten, ten hour, यानी दस घंटे बाद वो अगेन एक साथ मिलेंगे, तो ऑप्शन नंबर यहाँ करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट।
आई होप आपने बहुत अच्छे से समझा होगा, बहुत अच्छे से आपने इसको किया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा और आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ हम नेक्स्ट सेट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.